आज मैंने बनाया लौकी के कोफ्ते। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं एंड हम हरी सब्ज़ी खा के काफ़ी बोर हो जाते हैं, हमें कुछ नया खाना होता है। तो आप इस तरह से लौकी को कोफ्ते पैटर्न में मेरे तरीके से एक बार बना के ज़रूर ट्राई करें। ये आपको भी काफ़ी पसंद आएगा और ये बहुत ही टेस्टी भी लगता है। आप इसे रोटी के साथ, जीरा राइस के साथ या पराठे के साथ किसी के साथ भी खा सकते हैं, ये काफ़ी अच्छा लगता है। और आप देख सकते हैं ये कोफ्ते अंदर से उतने ही Soft होते हैं, ये खाते ही मुंह में बिल्कुल घुल से जाते हैं। तो ये बहुत ही अच्छी रेसिपी है, आप इसे कभी भी किसी दिन बना सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं आज की रेसिपी।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मनीषा और मेरे channel Manisha's art of cooking में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो लाइक का बटन ज़रूर हिट कीजिएगा एंड साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी आज की कैसी लगी एंड अपना सुझाव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें कि आगे मैं आपके लिए अच्छी अच्छी आपके लिए कौन सी रेसिपीज़ लेकर आऊँ। तो चलते हैं और शुरू करते हैं आज की रेसिपी।
लौकी का कोफ्ता बनाने के लिए सबसे पहले मैंने इस तरीके की एक लंबी सी लौकी ले ली है। इसे मैं बीचों बीच सबसे पहले कट कर लूँगी और इसके ऊपरी हिस्सों को भी हमें थोड़ा सा कट करके निकाल लेना है। और अब लौकी के दोनों हिस्सों को हमें अच्छी तरह से पील ऑफ कर लेना है। इसके दोनों हिस्सों को हमें अच्छी तरह से इसके छिलके उतारने के बाद हमें कर, लौकी को अच्छी तरह से वॉश कर लेना है। और अब हम बारीक ग्रेटर वाले ग्रेटर से हम लौकी को ग्रेट कर लेते हैं। हमें ध्यान रखना है कि हम, हमारे पास जो भी बारीक ग्रेटर हो हम उसी का यूज़ करें। इससे बहुत ही ज़्यादा फाइन ग्रेट होते हैं हमारे लौकी और इससे कोफ्ते भी बहुत अच्छे और Soft बनते हैं। मुझे हाफ़ लौकी के ही कोफ्ते बनाने हैं, इसीलिए मैं यहाँ पे हाफ़ लौकी को ही ग्रेट करूँगी। अगर आपको ज़्यादा कोफ्ता बनाना है तो आप पूरी लौकी को यूज़ कर लें। और इस तरीके से मैंने आधी लौकी को यूज़ करते हुए ग्रेट कर लिया है। और अब मैं इसके पानी पूरे निकालने के लिए एक कॉटन का कपड़े, कॉटन कपड़े को लेकर इसमें अपने ग्रेट किए हुए लौकी को रख के इस तरीके से हमें दबाते हुए इसके सारे पानी निकाल लेने हैं। अगर लौकी में ज़्यादा पानी होते हैं इस कारण हमारे कोफ्ते अच्छे नहीं बन, बनते और ऑयल में वो कढ़ाई में डालते ही सारे ऑयल में वो बिखर जाते हैं। इसीलिए हमें इसी प्रोसेस से हमें दो से दो बार और मैक्सिमम आप बहुत अगर आपको लगे कि पानी नहीं निकला है तो इस प्रोसेस को आप तीन बार रिपीट कर सकते हैं। और इस प्रोसेस को हम रिपीट करते हुए इसके हम मैक्सिमम पानी हम आ, हम निकाल लेते हैं और ताकि हमारे सॉफ्ट जो कोफ्ते हैं अच्छे और Soft बने। और इस तरीके से प्रेस करते हुए मैं लौकी के सारे पानी को निकाल लेती हूँ। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी बड़े साइज़ के चॉप्ड ओनियन।
इस तरीके से बारीक कटे हुए मैंने ऑनियंस को ऐड कर लिया है। और अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ एक चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट।
और अब मैं इसमें ऐड करूँगी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक।
और नॉर्मल नमक के साथ साथ और अब मैं थोड़ा सा ऐड कर लेती हूँ काला नमक। और अब मैं ऐड करूँगी आधा चम्मच जीरा पाउडर। और अब मैं ऐड कर लेती हूँ एक चम्मच हल्दी पाउडर। और साथ ही साथ मैं यहाँ पे आधा चम्मच धनिया पाउडर भी ऐड कर लेती हूँ। और अब मैं ऐड करूँगी आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। और अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं दो बड़े चम्मच से बेसन। और अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। आप देख सकते हैं बिना पानी के भी अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। तो इसमें मैंने बिना पानी के इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अगर आपको नीड हो तो आप थोड़ा पानी ऐड करके इसे मिक्स मिक्स कर सकते हैं। लेकिन मुझे यहाँ पे पानी की ज़रूरत नहीं हुई, इसलिए मैंने पानी यहाँ पे नहीं ऐड किया है। और इस तरीके से मिक्स करते हुए हमारा ये लौकी का पेस्ट बनके बिल्कुल तैयार है। और अब मैं इसके गोले बना के और कर लेती हूँ कोफ्ते को फ्राई। और अब आप देख सकते हैं इस पेस्ट की कितनी अच्छी बाइंडिंग बन चुकी है और इसके एक बहुत अच्छे गोले बन के तैयार हो जा रहे हैं। तो अब हम इसके गोले बना के और अब हम इसे ले चलते हैं फ्राई करने के प्रोसेस में। और अब हम लौकी के पेस्ट को इस तरीके से गोले बना लेते हैं। आप देख रहे हैं इसकी बहुत अच्छी बाइंडिंग बन के तैयार है। हम इस तरीके से सारे लौकी के पेस्ट के गोले बना के रेडी कर लेते हैं। और अब मैंने कोफ्तों को फ्राई करने के लिए इधर पैन में एक तेल गरम कर लिया था। और इधर आप देख देख सकते हैं कि मैंने लौकी के पेस्ट को इस तरीके से शेप देखिए गोल गोल मैंने सारे कोफ्ते बना के रेडी कर लिए हैं। आप इसे लंबा या गोल या चपटा कोई भी अपने मनचाहे आकार में शेप दे सकते हैं। और जब तेल गर्म हो जाए तो हम इस तरीके से सारे कोफ्तों को तेल में ऐड कर लेते हैं। और इस स्टेज पे मैं अपने गैस के फ्लेम को मीडियम ही रखूँगी और इस तरीके से मीडियम फ्लेम पे ही हमें सारे कोफ्तों को फ्राई कर कर लेना है। और जब इस तरीके से दो से तीन मिनट के बाद जब हमारे कोफ्ते एक साइड से फ्राई हो जाते हैं तो हम साइड्स को चेंज कर लेते हैं। इस तरीके से मैंने सारे कोफ्तों के साइड्स चेंज कर लिए हैं और मीडियम फ्लेम पे ही मैं दूसरे साइड्स को भी फ्राई कर लेती हूँ अच्छी तरह से। इस तरीके से मैंने कोफ्तों को दोनों साइड से अच्छी तरह से फ्राई करते हुए प्लेट आउट कर लिया है। आप देख सकते हैं हमारे कोफ्ते बहुत ही अच्छे और Soft बन के निकले हैं। अब हम इसकी ग्रेवी बना लेते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई चढ़ा लिया है। कढ़ाई को गर्म होने के बाद मैंने यहाँ दो चम्मच के करीब तेल ऐड कर लिया है और तेल ऐड करने के बाद यहाँ मैंने वन फोर्थ के करीब जीरा मैंने ऐड कर लिया है और एक से दो तेज़ पत्ते ऐड कर लूँगी। और अब मैंने ऐड किया है यहाँ पे आधा कटोरी के करीब प्याज का पेस्ट और इसे दो से तीन सेकंड तक हम भून लेते हैं। दो से तीन सेकंड तक प्याज के इस पेस्ट को भूनने के बाद अब मैं इसमें ऐड कर लेती हूँ एक कटोरी के करीब टमाटर का पेस्ट। और इसके बाद हम इसे मिक्स करते हुए अच्छी तरह से चला लेते हैं।
प्याज और टमाटर के पेस्ट को हम एक मिनट तक भून लेते हैं और इस बीच हम अपने गैस के फ्लेम को लो से मीडियम के बीच में रखेंगे। और एक मिनट तक इन पेस्ट को भूनने के बाद मैं इसमें ऐड कर लेती हूँ एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। एंड अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं आधा चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर। और अब मैं इसमें ऐड कर लेती हूँ आधा चम्मच के करीब जीरा पाउडर। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच हल्दी पाउडर। और इसके बाद नमक अपने स्वाद के अनुसार ऐड करते हुए मैं सारे मसालों को एक साथ अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेते हैं। अब लो फ्लेम पे मसालों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद और अब हम मसालों को कवर करके 10 मिनट के लिए मसालों को कुक होने के लिए छोड़ देते हैं। मसालों को कवर करने के बाद हमें इस बात का खास ध्यान रखना है कि हम मसालों को कवर करने के बाद लगातार हम 10 मिनट के लिए इसे नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि कवर करने के बाद अगर हम इसे 10 मिनट के लिए लगातार छोड़ देते हैं तो मसालों के कढ़ाई में चिपकने का डर हो जाता है और इसे टेस्ट में काफ़ी अंतर आ सकता है। इसीलिए हम बीच-बीच में कवर को हटा के मसालों को लगातार चलाते रहेंगे, इससे हमारे मसाले अच्छे कुक भी हो जाएंगे और चिपकेंगे भी नहीं। और अब मसालों को इस तरीके से भूनते हुए हमारे 10 मिनट हो गए हैं और मसाले अच्छी तरह से पक चुके हैं। और अब मैं इससे, इसमें डेढ़ कप के करीब पानी ऐड कर लेती हूँ और इसे अच्छी तरह से पानी और मसालों को अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है। और अब पानी ऐड करने के बाद आ, हम अपने गैस के फ्लेम को मीडियम कर लेते हैं और आ, हम अपनी ग्रेवी को कवर करके थोड़ा सा उसे भी पका लेते हैं। और अब हमारे ग्रेवी के कवर किए हुए पाँच से सात मिनट हो चुके हैं और अब देख सकते हैं हमारे ग्रेवी में एक अच्छा खासा उबाल आ रहा है। और अब हम इस स्टेज पे आधा चम्मच के करीब ऐड कर लेते हैं गरम मसाला पाउडर और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेते हैं। और आप देख सकते हैं हमारी ग्रेवी अब थिक दिख रही है और बहुत ही अच्छी दिख रही है। इसे अब हम फिर से कवर करके दो मिनट और कुक कर लेते हैं। और अब दो मिनट हो चुके हैं हमारी ग्रेवी को पकते हुए और आप देख सकते हैं मैंने कवर को हटा के देखा तो अब ग्रेवी ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है और अब हमारी ग्रेवी लगभग तैयार हो चुकी है क्योंकि इसने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। और इस स्टेज पे मैं आपको दिखा दूं कि मैंने दो तीन ग्रीन चिलीज़ भी ऐड किए थे, मुझसे ये चीज़ स्किप हो गया था फ्रेंड्स, इसलिए मैं आपको बता दूं कि मसालों को फ्राई करते वक्त मैंने दो तीन बीच में चीरा लगाते हुए हरी मिर्च ऐड किया था खड़ी हुई, क्योंकि ये मुझे पर्सनली बहुत पसंद है। अगर आपको भी अच्छा लगता है तो आप भी ऐड कर सकते हैं या इसे आप कम्प्लीटली स्किप कर दें। तो उसके बाद हमारी ग्रेवी तो अब पक के तैयार है और अब हम इस स्टेज पे अपने सारे कोफ्तों को ऐड कर लेते हैं ग्रेवी में।
और जैसा कि अब आप देख रहे हैं, मैंने एक एक करके सारे कोफ्तों को अपनी ग्रेवी में ऐड कर लिया है और इस तरीके से मैं अब ग्रेवी से अपने कोफ्तों को भिगोने की कोशिश कर रही हूँ। ऐसा आप भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं भी कर सकते हैं। एंड अब हमारे कोफ्ते लगभग बनके तैयार है, लेकिन अब थोड़ा सा कोफ्तों के अंदर सारी ग्रेवी चली जाए, इसके लिए हम अपने इन कोफ्तों को कवर करके थोड़ा सा बस कुक कर लेते हैं एक उबाल आने तक। और जैसे ही हमारे एक मिनट में कवर करते ही जैसे एक उबाल आता है, हम कवर को हटा देते हैं, नहीं तो हमारी जो कोफ्ते हैं काफ़ी Soft हैं, उनके टूटने का डर होता है। तो हम कवर को हटा के अब देख सकते हैं हमारी कितनी अच्छी कोफ्ते बन के तैयार हैं। और जैसा कि आपने देखा, मैंने जैसे ही कवर को हटाया, कोफ्ते हमारे पहले से और भी काफ़ी Soft हो चुके हैं और ग्रेवी ने काफ़ी तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। अब हमारे कोफ्ते, आई मीन लौकी के कोफ्ते बिल्कुल टेस्टी, मज़ेदार, लजीजदार बन के बिल्कुल तैयार हैं। और अब मैं अपने गैस के फ्लेम को करती हूँ बंद और अब इसे मैं करती हूँ सर्व। तो लौकी के कोफ्ते आपने बहुत बार बनाए होंगे, लेकिन एक बार मेरे तरीके से बना के ज़रूर देखिएगा, ये आपको बहुत पसंद आने वाला है। एंड मुझे कमेंट डाउन करके ज़रूर बताइएगा कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। एंड आप देख सकते हैं मैंने इसे सर्व कर लिया है और इसकी टेक्सचर कितनी अच्छी लग रही है और कितनी अच्छी बन रही है। ये सच में बहुत ही डिलीशियस लगती है एंड हेल्थ के लिए उतनी ही बेनिफिशियल है। तो आप एक बार मेरे कहने पे इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए एंड आप इसे रोटी, राइस एंड पराठे किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो मिलते हैं एक ऐसी ही नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बी हेल्दी, बी सेफ।